तो कुछ इस तरीके से आप pencil को sharp करके बहुत एज़िली charcle Cheel made by tourist बना सकते हibl sommes विजी हैं तु आज का फ़िए में हम लोग बात करने वाले इस तरीके से sharp करते हैं सबसे पहले हम लोग इसको cutter के साथ आपके पास cutter हो या फिर कुछ इस तरीक है कोई blade हो, वो भी आप use कर सकते हैं सो सबसे पहले इसको cutter के साथ हम लोग इसका जो wood part है वो हटा देते हैं थोड़ा और आपको कुछ इस तरीके की movement रखनी है कि यहाँ पर आपने blade रखा और hulk के हाथ से या तो blade को आगे कीजिए या फिर pencil को पीछे कीजिए इसमें से एक चीज़ आपको करनी है कुछ इस तरीके से और यह आपको हलके हाथ से करना है ज्यादा pressure देगे मत कीजिएगा क्योंकि इससे जो charcoal है वो तूट सकता है तो इतना हो जाने के बाद अब हमें यह sandpaper लेना है और pencil को हमें कुछ इस तरीके से sharp करना है आप दोनों में difference देख सकते है मैं आपको बताता हूँ पहले हम लोग एक बार इसको sharp कर लेते हैं फिर मैं आपको बताता हूँ तो हलके हाथ से आपको इस पर इसकी sanding करनी है और बिल्कुल point नहीं बनाना आपको थोड़ा गुलाई में रखना है इसको circular motion में अब आप देख सकते हैं कि हमारी pencil जो वो sharp हो गई अब मैं आपको बताता हूँ कि हमने इसको इस तरीके से sharp क्यों किया है अब हमारे पास pointed pencil भी है और उसके साथ साथ हमारे पास strength भी आ जाती है और इसको आप थोड़ा और यहां से गुलाई दे सकते हैं कुछ इस तरीके से बजाए उसके कि आप एकदम उसको इस point में बनाएं pencil को sharp करें हम लोग इस तरीके से उसको sharp कर सकते हैं तो ये वाला जो हमारा pencil sharp करने का तरीका ये काफी strong रहता है और इससे हमें draw करने भी काफी easy हो जाता है मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से और इसमें हमें ये stroke भी easily मिल जाते हैं अगर मैं इस तरीके से pencil sharp करके ऐसे stroke लेने की कोशिश करूँगा तो हो सकता है pencil जो है वो आगे से थोड़ी से तूट जाए बीच में सो अब हम लोग एक drawing बना के इससे देख लेते हैं माल लेजे कुछ इस तरीके से इसको मैं यह से double कर देता हूँ यह आपे teardrop और यह हमारी eyes के नीचे श्याशे और इसको यहां से फिर फर्दर थोड़ी से और refinement कर देते हैं सो अभी यह इतनी जादा dimension इसके इंदर नहीं नजरा रही है तो मैं हलका सा इसको refine कर देता हूँ अभी इसके adjust को थोड़ा सा refine करके यहां पर हमारे teardrop कुछ इस तरीके से आ जाएगी और फिर यह लाइन आती है और इसके साथ ही हमारे पस कुछ इस तरीके से यह आई हमारी आती है और फिर उपर की line दैन यहां से cover up हो जाती है और फिर यहां पे इलकी सी जगश्म बसती है और वो फिर इस तरीके से आती है और यह line हमारे पस आएगी नीचे यह line आएगी इसको भी मैं थोड़ा shade कर देता हूँ तो अब हमारी जो चार कुल रोइंग है वह काफी जल्दी इससे कंप्लीट हो गई और इतना टाइम हमें इसमें लगा नहीं और जब यह चार कुल रोइंग हो जाती है तो हम लोग एक blending stump लेते हैं blending stump का जादू जो है वो इस पर होता है आप देख सकते हैं इतने easily हम लोग एकदम बहुत easy है जो drawing है वो इतनी साथ difficult है नहीं जितना actual में चीजों को दिखाया जाता है वो इतनी difficult होती नहीं है तो यहाँ पर जो हमारी eye drawing है वो ready है तो कुछ इस तरीके से आप pencil को शाप करके बहुत easily jargul के साथ drawing बना सकते हैं तो आज की इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में खड़े से आप में पहपाएब्क बाहआए जाप ने करे बना में की ओट मॉर्प ऐसे एक मुया को आपार anál में हूऊ नेकिए उना इतना है de everyone